तो आज हम देखेंगे प्रक्षेप गति यानी projectile motion पर आधारित aankik prashn numerical. तो इसके लिए कुछ फार्मूले हैं, बेसिक फार्मूले, जिसको हम पहले जान लेते हैं कि ये क्या है। इसमें उड्डयन काल यानी फ्लाइट टाइम के लिए ये पहला फार्मूला है T equal to two U sine theta, two U sine theta upon G, ये फार्मूला है। इसमें दूसरा फार्मूला है अधिकतम ऊंचाई के लिए। अधिकतम ऊंचाई के लिए H equal to U square sine square theta upon two G, और ये मैक-, मैक्स तब होगा यानी महत्तम तब होगा जब यहाँ पे थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो। तीसरा फार्मूला है परास के लिए है R equal to U square sine two theta upon G, और यहाँ पे परास उच्चतम तब होगा जब थीटा की वैल्यू 45 डिग्री हो। तो ये मुख्यतः तीन फार्मूले हैं जिस पे आधारित क्वेश्चन दिए गए हैं। अब अगर जो हम पहले क्वेश्चन की बात करें तो पहले क्वेश्चन में दिया है कि एक गोली एक लक्ष्य की ओर 45 मीटर प्रति सेकंड के वेग से दागी जाती है। यदि लक्ष्य से गोली के टकराने की ध्वनि गोली के दागने के 7 सेकंड पश्चात सुनाई दे तो लक्ष्य की दागने के स्थान से दूरी ज्ञात कीजिए। ध्वनि की चाल दी गई है 330 मीटर पर सेकंड। अब यहाँ पे अगर जो हम बात करें इस क्वेश्चन की, तो इस क्वेश्चन में देखिए दिया क्या है। इस क्वेश्चन में जहाँ से गोली दागी जाती है और जहाँ लक्ष्य है उनके बीच की दूरी नहीं दी गई है। तो हम मान लीजिए कि ये यहाँ से गोली दागी जाती है और ये यहाँ तक पहुँचती है। तो यहाँ मान लीजिए ये आपका लक्ष्य है, फिर यहाँ से ये टकरा करके वापस आएगी, टकरा के फिर वापस आएगी तो ये इस तरह से आएगी। अब जब ये जाएगी तो जाने की स्पीड इसकी कितनी रहेगी? जाने की स्पीड इसकी 55 मीटर पर सेकंड रहेगी, जबकि आने की स्पीड 330 मीटर पर सेकंड होगी। क्यों? क्योंकि गोली जो दागी जा रही है उसकी वेलोसिटी दी गई है 55 मीटर प्रति सेकंड, 55 मीटर प्रति सेकंड ये जाने का है। जब वो आएगी तो उसकी ध्वनि आएगी, सुनाई देगी, तो ध्वनि की स्पीड दी गई है 330 मीटर प्रति सेकंड, यानी जब ये आएगी तो 330 मीटर प्रति सेकंड के वेग से टकरा के आएगी। अब ये आने और जाने दोनों का टाइम दिया हुआ है 7 सेकंड, यानी यदि जाने की बात करें, यानी गोली जब दागी जाती है तो वहाँ से इसका जो टाइम लग रहा है और आने का जो टाइम लग रहा है वो दोनों का योग सात है। तो जो जाने का टाइम होगा वो बराबर हो जाएगा समय बराबर दूरी बटे चाल। तो दूरी को हमने यक्स मान लिया, तो यक्स बटे हो जाएगा पचपन और आने का जो टाइम है टकरा करके वो टी टू इक्वल टू हो जाएगा यक्स अपान थ्री थर्टी। अब ये जब जोड़ेंगे दोनों को T one plus T two, तो ये हो जाएगा आपका यक्स अपान फिफ्टी फाइव और प्लस यक्स अपान थ्री थर्टी। दोनों को जोड़ने पे ये T one plus T two ये सात सेकेंड आएगा क्योंकि दिया हुआ है। फिर इन दोनों का यदि एलसीएम लेते हैं तो ये तीन सौ तीस। अब पचपन से इसमें भाग करेंगे तो छः आएगा और छः का यक्स में गुणा करेंगे तो सिक्स यक्स हो जाएगा। और इसी तरह से तीन सौ तीस से तीन सौ तीस में भाग करेंगे तो एक आएगा और एक का यक्स में गुणा करेंगे तो यक्स आएगा। तो ये हमारा आ गया सात बराबर सात यक्स बटे तीन सौ तीस। तो यक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा सात गुणे तीन, तो यक्स बराबर कितना आ जाएगा, यक्स बराबर आ जाएगा तीन सौ तीस मीटर हो जाएगा। ये इसका आंसर हो जाएगा।